तो फाइनली गाइज यहाँ पे uppcl की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट निकल कर के सामने आ रहा है। यहाँ पे जो कि uppcl tg2 का जो रिक्रूटमेंट है वो फाइनली जो कि रिलीज कर दिया गया है। और यहाँ पे जो कि आईटीआई कैंडिडेट के लिए जो न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन है वो उसके ऑफिशियल पोर्टल पे जो कि अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इस नई वैकेंसी के बारे में। फ्रेंड्स यहाँ पे फाइनली जो कि uppcl की तरफ से आईटीआई के लिए tg2 की जो कि वैकेंसी है वो रिलीज कर दी गई है। बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी आई है और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो चलिए हम जो कि स्टेप बाय स्टेप इसके हर एक टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे आपको बताने वाले हैं और बिल्कुल ही ये जो कि ऑफिशियल वैकेंसी आ चुकी है विद प्रूफ आपको इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके सामने जो कि ये जो कि uppcl का जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये एडवर्टाइजमेंट जो कि ऑफिशियल जो कि रिलीज हुआ है आज ही की डेट में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वैकेंसी है आपका Uttar Pradesh power corporation limited उसके सहयोगी वितरण निगमों तथा Uttar Pradesh power transmission corporation limited के अंतर्गत समूह ग की रिक्तियों हेतु सीधी भर्ती के माध्यम से सीबीटी परीक्षा के द्वारा तकनीशियन विद्युत हेतु निर्धारित अनिवार्य शैक्षिक अर्हता रखने वाले भारतीय नागरिकों से आवेदन ऑनलाइन माध्यम के द्वारा आमंत्रित है। तो यहाँ पे जो tg2 का टोटल पोस्ट है वो आठ सौ इक्यानवे टोटल पोस्ट है। इसमें आप देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज जो कि कितने कितने पोस्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जनरल के लिए यहाँ पे तीन सौ सत्तावन सीट है और ओबीसी में दो सौ इकतालीस और यहाँ पे देख सकते हैं एससी का यहाँ पे आपको एक सौ सत्तासी और अनुसूचित जाति का एसटी का देख सकते हैं सत्रह और ईडब्ल्यूएस कोटे से नवासी सीट यहाँ पे टोटल आया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है और इसका एग्जाम भी आपका जो कि नवंबर के फोर्थ वीक में हो जाएगा। तो चलिए और भी जो टर्म्स एंड कंडीशन इसको इसमें जो कि आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास आधार कार्ड होना चाहिए और जो कि आपके पास एक जो कि पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका सैलरी क्या रहने वाला है। तो सैलरी स्ट्रक्चर जो रहने वाला है वो बेसिक सैलरी आपका सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये है। जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जो कि सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये का जो कि बेसिक सैलरी मिलने वाला है। चलिए फ्रेंड्स अब हम आगे बात करते हैं कि अनिवार्य शैक्षिक योग्यताएं क्या है। आपके पास जो कि ITI high school plus ITI रहना चाहिए तीन ट्रेडों में, या तो फिर आपके पास इलेक्ट्रिशियन से हो या फिर इलेक्ट्रिकल से हो, तो आप इसमें जो कि अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। और आपका एज लिमिट के बारे में बात करेंगे तो इसमें एज लिमिट जो कि अट्ठारह से चालीस साल के बीच में यहाँ पे रहना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो और आपको जो कि अगर आप एस सी एस टी से हैं तो पाँच साल और आप ओ बी सी से हैं तो तीन साल का जो कि अपर एज लिमिट में आपको जो कि छूट भी दिया जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि इसमें एप्लीकेशन फ़ी कितना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एस सी और एस टी के लिए यहाँ पे जो कि आठ सौ छब्बीस रुपये यहाँ पे देना है और अदर कैटेगरी जैसे general O B C E W S के लिए आपको यहाँ पे जो कि ग्यारह सौ अस्सी रुपये फ़ी जो है कि पेड करना है। तो चलिए फ्रेंड्स ये तो हो गया आपका फ़ी का डिटेल्स। आगे आपको बता देते हैं कि इसमें और भी क्या-क्या इसमें टर्म्स एंड कंडीशन रखा गया है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और आईटीआई वालों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसे जो कि मिस नहीं करना चाहिए और इसमें जो कि क्वालिफाई करने के लिए पूरा जो कि अपना जी जान लगा देना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपको जो कि एक जो कि फर्स्ट, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेढ़ सौ नंबर का इसमें टेक्निकल रहता है और पचास नंबर का कंप्यूटर का क्वेश्चन रहता है, जिससे जो कि आपको क्वालिफाई करना होता है। और उसमें जो कि मिनिमम आपके जो कि बीस नंबर जो कि लाने होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बीस अंक प्राप्त करना अनिवार्य रहता है। और उसमें वन बाई फोर का नेगेटिव मार्किंग भी आपके कंप्यूटर में रहता है। वैसे तो इसमें टेक्निकल वाले पार्ट में भी वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग रहती है। जो टेक्निकल का सिलेबस है वो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से है। और यहाँ पे जो कंप्यूटर में आप चाहे जितने भी मार्क्स प्राप्त कर लें, वो जो कि आपके फाइनल मेरिट में जो कि जोड़ा नहीं जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, कंप्यूटर ज्ञान के प्रथम भाग में आयोजित अंक श्रेष्ठता के निर्धारण हेतु जोड़े नहीं जाएंगे। तो इसलिए आपको जो कि इसी में जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करना पड़ेगा अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। यहाँ पे जीके से आपके बीस क्वेश्चन और हिंदी से आपके पंद्रह क्वेश्चन और अंग्रेजी से पंद्रह क्वेश्चन और टेक्निकल के आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन, टोटल जो कि दो सौ क्वेश्चन रहेंगे। और पचास नंबर का आपके पास जो कि कंप्यूटर का रहेगा, जिसे जो कि आपको कंप्यूटर में बीस नंबर लाना है और उसे जो कि आपको क्वालिफाई करना है। और जो आपका सिलेक्शन होगा टोटल दो सौ नंबर के बेस पे ही होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अप्लाई करने के लिए आपको जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके आपको जो कि अप्लाई करना है। अब फ्रेंड्स हम वीडियो में बात करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जो स्टार्ट डेट है आपका देख सकते हैं कि सत्ताईस सितंबर से आप जो कि स्टार्ट है आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन। और यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम होने का डेट है वो देख सकते हैं कि नवंबर दो हज़ार बाईस का जो चतुर्थ सप्ताह है, मतलब फोर्थ वीक है, वहाँ पे आपका जो कि एग्ज़ाम होना सुनिश्चित किया गया है। और यहाँ पे अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो आपका जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कि उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस है आपका अप्लाई करने का लास्ट डेट है। तो काफ़ी कम टाइम है, आपको पूरा जी जान लगा देना है इसको जो कि क्वालिफाई करने के लिए। कंपटीशन काफ़ी टफ होने वाला है, वैकेंसी भी आपका मॉडरेट लेवल का है, नहीं बहुत ज़्यादा वैकेंसी और नहीं बहुत कम है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो कि नॉर्मलाइजेशन का जो कि फार्मूला दिया गया है, दिया गया है कि इस बेसिस पे आपका जो कि नॉर्मलाइजेशन किया गया है, किया जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चाहें तो इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, जो कि uppcl tg2 का प्रिपरेशन काफ़ी लंबे टाइम से कर रहे हैं और काफ़ी लंबे टाइम से इस वैकेंसी का जो कि इंतजार कर रहे थे, क्योंकि ये वैकेंसी जो कि लगभग दो साल बाद आई है। तो दो से ढाई साल बाद वैकेंसी आने पे आपको जो कि इस मौके को जो कि मिस बिल्कुल भी नहीं करना है और इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है और आपको जो कि एक जो कि सिलेक्शन लेना है uppcl tg2 में। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के एक और टेक्निकल जॉब अपडेट के साथ। अब तक के लिए फ्रेंड्स, जय हिंद।